Hello and welcome back to Topper Brains. आज हम लोग chapter 8 how many greens are there in the park का क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे, जिसमें आपको थिंक एंड आंसर, वेलवेट आंसर और ग्रामर पार्ट पूरा मैं समझा दूंगा आपको। तो हम लोग दे-, ये देख सकते हैं, मैंने क्वेश्चन आंसर वगैरह सब कुछ यहाँ पे रेडी कर लिया है। How many greens are there in the park. तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे, अ, एमसीक्यू से। एमसीक्यू करेंगे, फिर उसके बाद ये देखिए फिल इन द ब्लैंक्स वगैरह सब देखेंगे, सब्जेक्ट प्रेडिकेट क्या होता है, और होमोफोन्स देखेंगे, और फिर लास्ट में हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को करेंगे, जिसमें आपको थिंक एंड आंसर और वैल्यूएट आंसर भी एक जगह मिल जाएगा। तो टेंशन नहीं लेने का है। सबसे पहले आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बस आपको सब्सक्राइब करना है और आराम से बैठना है, सब कुछ आपको मिल जाएगा इस चैनल पे। और वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए हम लोग फटाफट स्टार्ट करते हैं। चैप्टर को मिस कर दिया तो कोई बात नहीं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को क्लिक कीजिए, वहाँ आपको चैप्टर का एक्सप्लेनेशन लिंक मिल जाएगा जो hindi में मैंने समझाया अच्छे से। टेंशन लेना नहीं है, टेंशन कभी नहीं लेना है, सिर्फ आपको सब्सक्राइब करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं MCQ। How many kinds of greens are mentioned in the poem? कितने तरह का ग्रीन्स मेंशन किया गया इस पोएम में? तो आंसर होगा 3। Which shade of green does the speaker want for house? तो लाइट ग्रीन जो शेड है उसको स्पीकर जो है अपने घर के वॉल के लिए सोचती है, चाहती है। What is the colour of the little grass? Little grass का कलर क्या है? Light green. Which kind of green does the speaker want as friends? The darker green of plants को अपने फ्रेंड्स की तरह चाहती हैं। तो तीन तरह के ग्रीन के बारे में पोएम में बात हुआ है, हम लोग पढ़े हैं अच्छे से। तो आप चैप्टर मिस किए हैं तो ज़रूर देखिए उसको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगा वहाँ, इस प्लेलिस्ट पूरा मिल जाएगा आपको देखने के लिए। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अब, अब इसका ग्रामर पार्ट देख लेते हैं। सबसे पहला है होमोफोन्स। होमोफोन्स क्या है? फ़ोन तो हम लोग सब जानते हैं भाई, होमोफोन क्या है? होमो का मतलब ही होता है एक जैसा। ये होमो का मतलब क्या है? होमो जब भी सुनोगे तो होमो का मतलब आप ध्यान लगा लेना इसमें कि होमो का मतलब होता है एक जैसा। फोन्स, फोन्स का मतलब होता है, ये हमारा मोबाइल फ़ोन नहीं, फोन्स का मतलब होता है एक जैसा साउंड। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे समझाया गया है दो सेंटेंस दे करके। How many greens are there in the park. Second sentence है they hold the wind in their boughs. देख रहे हैं दो बार देयर आया, दोनों ही देयर है, लेकिन दोनों का स्पेलिंग देखो। पहला है T H E R E there और दूसरा है T H E I R there. दोनों का मीनिंग अलग है, लेकिन सुनने में कैसा है, एक ही जैसा है। मैंने क्या बताया, होमोफोन का मतलब क्या होता है, एक ही जैसा साउंड। होमो का मतलब एक ही जैसा, फोन्स का मतलब साउंड। एक ही जैसा साउंड जब आएगा दो अलग अलग वर्ड से, तब आप समझ जाइएगा कि दोनों होमोफोन्स है, है ना इजी। देयर देयर, लेकिन दोनों का मीनिंग अलग होगा। सुनने में एक लगेगा लेकिन मीनिंग अलग होगा। How many greens are there in the park, park में कितने ग्रीन्स हैं। तो देयर मतलब हम लोग क्या करते हैं, there is a boy, there is a boy, वहाँ एक लड़का है, वहाँ, वहाँ, ये सब चीज़ों को बताने के लिए देयर यूज़ करते हैं। और their, T H E I R, T H E I R कब यूज़ करते हैं, देयर माने उनका। They hold the wind in their bows, तो वो लोग विंड को होल्ड करते हैं, विंड को रोक करते हैं उनके बोज से। बोज मतलब टहनियाँ, जो पेड़ का टहनी होता है, पेड़ों का टहनियाँ, तो उनके टहनी। तो जब उनका बताते हैं देयर, तब ये वाला देयर यूज़ करते हैं। दोनों देयर सुनने में एक जैसा है लेकिन मीनिंग अलग अलग है। यही तो है homophones. The highlighted words have same pronunciation but have different meanings and spellings. Meanings different है, स्पेलिंग्स डिफरेंट है, लेकिन सुनने में प्रोनाउंसिएशन जो है वो सेम है। तो ऐसे वर्ड्स को बोलते हैं होमोफोन्स। होमोफोन्स खत्म हो गया समझ लो। होमोफोन्स में कुछ भी नहीं है, बस होमोफोन्स में यही है। तो यहाँ पे होमोफोन्स आपको लिखने के लिए कहा गया, homophones for the given word. Son, son का मतलब होता है बेटा, तो और सन कौन सा वर्ड है, एस यू एन सन। देखो दोनों सन है, ये भी सन है, ये भी सन है, ये भी सन है, ये भी सन है, लेकिन दोनों का स्पेलिंग अलग है, दोनों का मीनिंग अलग है, है ना। तो सुनने में एक जैसा है सन सन, लेकिन मीनिंग दोनों का अलग अलग है। Break break, bear bear, hymn hymn. Hymn का मतलब, ये वाला हिम का मतलब होता है कोई साउंड, साउंड से रिलेटेड है, और हिम ये तो आप जानते हैं। Allowed allowed, sent sent, heel heel, tail tail, knot knot. Knot का मतलब होता है गांठ, रस्सी में जो गांठ लग जाता है। सेल सेल, है ना। सेम सुनने का जैसा है लेकिन स्पेलिंग भी अलग है और मीनिंग भी अलग होता है। तो ऐसे शब्दों को बोलते हैं होमोफोन्स। यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स भी करना है by choosing from the correct homophones. यहाँ पे देखो दो एक ही जैसा सुनने जैसा ये दिया हुआ वर्ड दिया हुआ, तो उसमें से हम लोगों को करेक्ट वर्ड चुनना है। The old woman, the old woman was worshipping an, क्या होगा, बूढ़ी औरत जो है पूजा कर रही है, किसका पूजा करती है, आइडल का पूजा करती है। ये वाला idol, I D O L, idol का मतलब क्या होता है, मूर्ति, मूर्तियाँ, है ना, मूर्ति का पूजा कर रहा है। और I D L E idle का मतलब क्या होता है, बिना कोई काम के बैठा हुआ है, ऐसे ही टाइम पास कर रहा है, ऐसे ही कोई फालतू बैठा हुआ है, टाइम पास कर रहा है, तो उसको बोलते हैं आइडल बैठा हुआ, I D L E idle. और आई डी ओ एल का मतलब होता है मूर्ति।
हर हेयर, ठीक है, ये वाला हेयर का मतलब खरगोश हो गया, ये हेयर का मतलब बाल। The deer fell prey to the tiger, जो डियर है, हिरन है, वो टाइगर का शिकार बन गया। प्रे का मतलब शिकार बन जाना, पी आर ई वाई, और पी आर ए वाई का मतलब प्रार्थना करना। Her new bag had a hole, H O L E hole का मतलब छेद, और W H O L E whole का मतलब पूरा hole. What should I wear? She was climbing the stairs, stairs मतलब सीढ़ी, और स्टेयर्स ये वाला स्टेयर मतलब देखना। Little Maya suddenly looks very grown up, ठीक है, और ये ग्रोन अप का मतलब दर्द से आवाज़ देना, कराना। आई न्यू मतलब जानना, मैं जानता था, that the film would be a bore. और मेक सेंटेंसेस, यहाँ पे होमोफोन से कुछ सेंटेंस बनाना, ये आपको खुद ही करना है भाई, ठीक है, ये आपको खुद ही कर लेना है। वेल और वेल, देखो whale is a mammal, someone is wailing मतलब दर्द से चिल्ला रहा है। इस तरह का आप सेंटेंस बना लें, चाहिए तो आप गूगल का भी यूज़ कर सकते हैं, तो काफ़ी ईजी है, ये हो जाएगा आपसे। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। सब्जेक्ट और प्रेडिकेट जो ज़रूरी है जानना, सब्जेक्ट क्या होता है और प्रेडिकेट क्या होता है। अगर आप ये नहीं जानेंगे तो आगे आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। सब्जेक्ट और प्रेडिकेट जानना बहुत ज़रूरी है, बहुत बेसिक सा चीज़ है। हम लोग एक सेंटेंस पढ़ते हैं और फटाक से इसको बताते हैं। They hold up the sky and protect the earth. They hold up the sky, वो लोग स्काई को होल्ड करते हैं और अर्थ को भी प्रोटेक्ट करते हैं। Sentence can be divided into two parts, the subject and the predicate. कोई भी सेंटेंस होता है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। पहला पार्ट होता है सब्जेक्ट और दूसरा पार्ट होता है प्रेडिकेट। एक सब्जेक्ट में दो पार्ट है, सब्जेक्ट और predicate. In sentence, in this sentence, ऊपर दिया गया जो सेंटेंस है इसमें दे जो है, दे किसको बोला गया? ट्रीज को बोला गया है। यहाँ पे हम लोग पोएम में पढ़े हैं they. They are the doer of the action. Doer मतलब क्या हुआ? डूअर मतलब डू करने वाला। डूअर मतलब करने वाला। क्या करने वाला? एक्शन को करने वाला, काम को करने वाला। इस सेंटेंस में काम को कौन कर रहा है? They hold up the sky, sky को होल्ड किया है, अर्थ को प्रोटेक्ट कर रहा है। कौन? ये दे। और दे कौन है? ट्रीज। क्या दे और ट्रीज है यहाँ पे काम को करने वाला। तो जो काम को करता है वो कहलाता है subject. The predicate is the part that tells us what the subject does does. और प्रेडिकेट वो पार्ट होता है जो हमें बताता है कि सब्जेक्ट जो है वो क्या कर रहा है। सब्जेक्ट यहाँ पे जो काम कर रहा है, जो काम हो रहा है, उस होने वाले काम को प्रेडिकेट कहेंगे, और जिसने वो काम कर रहा है उसको सब्जेक्ट कहेंगे। ये देखो दे, तो दे माने ट्रीज, ट्रीज ये काम कर रहा है, स्काई को होल्ड कर रहा है और अर्थ को प्रोटेक्ट कर रहा है। और क्या कर रहा है? स्काई को होल्ड कर रहा है और अर्थ को प्रोटेक्ट कर रहा है। तो ये पार्ट हो गया प्रेडिकेट और दे हो गया सब्जेक्ट। तो खत्म हो गया सब्जेक्ट प्रेडिकेट।
तो यहाँ पे आपको मार्क करना है सब्जेक्ट कौन सा है प्रेडिकेट कौन सा है। तो यहाँ पे देखो Amrita read out an interesting story. तो यहाँ पे कौन रीड कर रहा है भाई, काम कौन कर रहा है, मेन काम, काम को कौन कर रहा है, तो अमृता कर रही है। तो अमृता हो जाएगी सब्जेक्ट, इसको एस लिख देंगे, और बाकी जो काम किया जा रहा है इसके द्वारा, अमृता के द्वारा, वो हो जाएगा predicate. Sanjeev is playing cricket, तो संजीव यहाँ पे काम को कर रहा है, क्रिकेट को कौन प्ले कर रहा है, संजीव, तो संजीव हो जाएगा सब्जेक्ट और प्लेइंग क्रिकेट हो जाएगा predicate. Ananya is holding a milk shake and an apple, तो अनन्या हो जाएगा सब्जेक्ट, बाकी जो पार्ट बचा वो प्रेडिकेट। आई, आई हो जाएगा सब्जेक्ट, बाकी जो पार्ट बचा वो है प्रेडिकेट। काम को जो कर रहा है सेंटेंस में वो हो जाएगा सब्जेक्ट, और जिस काम को कर रहा है वो हो जाएगा प्रेडिकेट। या फिर काम अगर नहीं हो रहा सब्जेक्ट में, सेंटेंस में, उस सब्जेक्ट के बारे में कुछ अगर दिया हुआ है तो वो हो जाएगा predicate. Kartik try to solve the riddle, Kartik ने ट्राई किया रिडल को सॉल्व करना, तो किसने ट्राई किया, कार्तिक ने। कार्तिक हो गया सब्जेक्ट, बाकी जो बचा वो हो गया predicate. The girl wore a red dress, देखो यहाँ पे द गर्ल वोर, यहाँ पे वियर का फॉर्म है, वियर का पार्टिसिपल फॉर्म है, past participle, wore a red dress, लड़की ने पहना एक रेड ड्रेस, तो यहाँ पे गर्ल हो जाएगा सब्जेक्ट, बाकी हो गया प्रेडिकेट। तो इजी है, यहाँ पे सूटेबल प्रेडिकेट यूज करना है। यहाँ पे सब्जेक्ट दिया हुआ द ओल्ड लेडी, तो ओल्ड लेडी से कुछ काम करवा दो यार, the old lady is working, working is working, is dancing, is doing work in the kitchen, कुछ भी करवा दो ना, है ना, द ओल्ड लेडी को। तो ओल्ड लेडी हो जाएगा सब्जेक्ट, वो तो बता ही दिया है, बाकी ये पार्ट बचा वो प्रेडिकेट भरना है यहाँ पे। The colourful peacock is dancing, और भी कुछ लिख सकते हो, इज बाइटिंग मी, या कुछ भी, तुमको काट लिया पीकॉक ने, कुछ भी करवा दो पीकॉक को, तो वो बाकी पार्ट हो जाएगा प्रेडिकेट, ये हो जाएगा सब्जेक्ट। ठीक है, तो ऐसे मैंने कर दिया है, आप देख लो यार। ठीक है, <clears throat> इसके बाद क्या है, इसके बाद हो गया ना, इसके बाद ख़त्म ग्रामर पार्ट। अच्छा कॉमा, कॉमा देना, ये क्या बात है, कॉमा कहाँ पे लगाते हैं हम लोग। A comma is use to separate words और ग्रुप्स ऑफ वर्ड्स। जब कोई वर्ड्स को, ग्रुप ऑफ वर्ड्स को हम लोग सेपरेट करते हैं तो कॉमा दे दे करके सेपरेट करते हैं, है ना। ये देखो, आई बॉट बलून्स, हमने बलून लाया, लाइट लाया, पेस्ट्रीज लाया, कुकीज़ लाया एंड कोल्ड ड्रिंक्स लाया for my birthday party, comma दे दिया है ना। We put a comma to separate someone's name और address from the rest of the sentence. हम लोग किसी का नाम को या एड्रेस को भी सेपरेट करने के लिए कॉमा देते हैं। इशारा, comma, did you complete your homework, क्या तुमने होमवर्क पूरा किया, क्वेश्चन मार्क, क्योंकि क्वेश्चन पूछा गया। Are you coming with us, Shruti. After moving to Kidwai Nagar South Delhi, देखो एड्रेस है तो यहाँ पे कॉमा लग रहा है। We use comma before please and thank you. Thank you और प्लीज़ के पहले भी हम लोग कॉमा लगाते हैं। When these words come at the end of the sentence, जब भी ये सब वर्ड जो है वो सेंटेंस के एंड में आता हो। Could you open the window please, देखो विंडो के बाद प्लीज़ लग गया, विंडो के बाद और प्लीज़ के पहले, प्लीज़ के पहले कॉमा लग गया, है ना। तो प्लीज़ के पहले लगेगा और थैंक यू के पहले लगेगा, जब प्लीज़ और थैंक यू सेंटेंस के एंड में लगा हो। Would you like some soup, no thank you. अगर मान लो प्लीज़ पहले रहता है, please could you open the door, तो हम लोग कॉमा नहीं लगाते हैं। फिर पहले अगर थैंक यू रहता तो हम लोग कॉमा उसके पहले के, अब प्लीज़ के पहले कॉमा कैसे लगा देंगे अगर प्लीज़ से सेंटेंस स्टार्ट हो रहा तो, है ना। थोड़ा कॉमन सेंस लगाओ यार, ठीक है। इसमें बोलने वाला कोई बात नहीं, फिर भी मैं बता देता हूँ। चलो यहाँ पे ये जो है ये तो कर लो भाई, ये मैंने कर दिया है, क्वेश्चन मार्क लगाया, क्वेश्चन मार्क लगाया, यहाँ कॉमा लगाया है, है ना। ये सब देख लो, कॉमा लगा है कहाँ, इधर full stop, full stop, comma, है ना। ये चैप्टर का ये ग्रामर पार्ट खत्म होता है यहाँ पे। हम लोग क्वेश्चन आंसर अब स्टार्ट करते हैं फटाफट से, देर ना करते हुए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। बार बार मैं बोल रहा हूँ, आप लोग भूल जाते हैं, जरूर कीजिए सब्सक्राइब और लाइक। ऐसे ग्रामर पार्ट के वीडियो और कोई चैनल आपको नहीं देगा, मैं ही पहला आपको ये सब दे रहा हूँ सारा एक्सरसाइज कंप्लीट करके। ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Where is the speaker? The speaker is in the park. Which shade of green has flowered for many years? The darker green of the older plants has flowered for many years. जो डार्कर ग्रीन का जो प्लांट है वो ऑफ द ओल्डर प्लांट्स में से वो बहुत सालों से फ्लावर्ड हुआ है। Who are majestic and strong, शानदार और स्ट्रॉन्ग कौन है? The darkest green, darkest green जो है वो ट्री जो है वो मैजेस्टिक और स्ट्रॉन्ग है। Who hold up the sky and protect the earth, sky को होल्ड अप और प्रोटेक्ट कौन करता है और अर्थ को प्रोटेक्ट कौन करता है? The darkest green plants, last वाला। तीन प्लांट के बारे में, तीन ग्रीन के बारे में बात की, आप पोएम को जरूर देखिए, एक्सप्लेनेशन जरूर देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। डिस्क्रिप्शन में क्लिक कीजिए, नीचे आपको लिंक मैं दे दूंगा, प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा आपको, वहाँ से क्लिक करके वीडियो जरूर देखिए, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा। The darkest green plants and trees which are majestic and strong hold up the sky and protect the earth. तो डार्केस्ट ग्रीन प्लांट जो है स्काई को होल्ड अप करता है और अर्थ को प्रोटेक्ट भी करता है। Who holds the wind in their boughs and offer homes to all kinds of birds. कौन सा, हु होल्ड्स द विंड, कौन विंड को होल्ड करता है? विंड को होल्ड करना मतलब हवा को रोकना, हवा के स्पीड को कम करना, अपने बोझ के थ्रू। बोझ मतलब क्या होता है, बताया था मैंने पोएम में, बोझ का मतलब होता है डाली, टहनी, पेड़ का टहनी। तो कौन सा पेड़ अपने टहनियों से विंड का जो स्पीड है वो कम कर देता है। And offer homes to all birds, all kinds of birds, और सारे चिड़ियों को घर प्रदान करती है। तो डार्केस्ट ग्रीन प्लांट जो लास्ट के पैरा में है, darkest green plants and the trees Darkest green plants and trees holds the wind in their boughs and offer homes to all kinds of birds. उसके बाद ए थ्री है, ए थ्री का वन में एक्सट्रैक्ट लिया गया है, एक्सट्रैक्ट को पढ़ेंगे, पोएम से लिया गया और उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। There is the darker green of the older plants that have flowered for many years. What would, what would the speaker want to want the older plants as? What would the speaker want the older plants as? Older plants जो है उसको स्पीकर किस तरह से चाहता है? The speaker want the older plants as friends. Speaker चाहता है कि ओल्डर प्लांट जो है वो फ्रेंड्स रहे, हमारा फ्रेंड्स जैसा रहे, फ्रेंड्स बन जाए। What would these plants tell the, tell the speaker? तो ऐसे प्लांट्स जो हैं स्पीकर को क्या बोलते हैं, क्या बताते हैं? These plants can tell numerous stories to the speaker. Speaker को ऐसे प्लांट्स बहुत सारे स्टोरीज बता सकते हैं। What do you what do you learn about the speaker from these lines? In lines से ऊपर जो दिया गया लाइन था उनसे क्या आपको स्पीकर के बारे में क्या पता चलता है? From these lines it seems that the speaker knows that the older plants that have flowered for many years have much experience of life like our parents and they can tell him, they can tell him many stories. Sorry, यहाँ पे हिम नहीं होगा, यहाँ पे जो स्पीकर है, पोएट है, वो चित्रा पद्मनाभन है, मतलब कोई लेडी है, कोई लड़की है, तो यहाँ पे आपको हर होगा, ठीक है, एच ई आर हर। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि फ्रॉम these line, in line से ऐसा पता चलता है कि स्पीकर जो है, स्पीकर जो है ये ओल्डर प्लांट्स को, ए, जो फ्लावर दे रही हैं काफ़ी समय से इन, है ना, तो इनको वो समझता है कि इनको लाइफ के बारे में बहुत एक्सपीरियंस है, है ना, जैसे कि हमारे पेरेंट्स को एक्सपीरियंस है, और इसीलिए ये लोग हमको बहुत सारे स्टोरीज सुना सकते हैं, जैसे हमारे पेरेंट्स सुनाते हैं हमें stories. Call the rains for welcome showers, I would like them to be my guardians. Who will call for the rains? यहाँ पे रेन्स को कौन कॉल करता है? The darkest green trees which are the oldest one will call for the rains. यहाँ पे बहुत कंफ्यूजिंग है, इस तरह से अगर आप डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर पढ़ेंगे तो आपको बहुत कंफ्यूजन होगा, क्योंकि हमेशा डार्केस्ट ग्रीन और ये डार्कर ग्रीन इस तरह की बातें हो रही है। तो आप पोएम को ज़रूर पढ़िए, इसमें तीन तरह के ग्रीन के बारे में, तीन तरह के प्लांट के बारे में बताया गया है। एक लाइट ग्रीन प्लांट है, light green tree, light green plant है, फिर डार्कर ग्रीन ओल्डर प्लांट है, है ना, तो उसके बारे में बताया गया वो क्या करता है। फिर उसके बाद darkest green trees and plants है, तो इस तरह से बताया गया। इसलिए पोएम को आप ज़रूर देखिए लाइन बाय लाइन, मैंने अच्छे से hindi में समझाया, आप ज़रूर देखिए। Why would the speaker like them to be her guardian? Speaker क्यों चाहता है कि वो उनके गार्जियन की तरह उनके गार्जियन बने। जो डार्केस्ट ग्रीन जो प्लांट्स और ट्रीज है उसको अपना गार्जियन बनाना चाहती है। कौन? Speaker. The darkest green trees are very strong and they always protect the earth. Darkest green जो ट्रीज है वो बहुत स्ट्रांग होते हैं और अर्थ को प्रोटेक्ट करते हैं, हवा को स्टॉप करते हैं, stops the wind, provides home for birds and also attracts the cloud. और बर्ड्स के लिए वो घर भी देते हैं, घर प्रदान करते हैं अपने डालियों में, घर बनाने का जगह देते हैं ऐसे ट्रीज। और क्लाउड्स को अट्रैक्ट करते हैं, मतलब रेन को, बारिश को अट्रैक्ट करते हैं, बादलों को अट्रैक्ट करते हैं, तब बारिश होता है। They take care of all and the earth, they take care, they take care of all and the earth. वो लोग सबकी केयर करते हैं और अर्थ का भी ध्यान रखते हैं। Just like a guardian does, जैसा कि एक गार्जियन करता है। That's why the speaker like them to be her guardian. इसीलिए जो स्पीकर है चित्रा पद्मनाभन, वो चाहती हैं कि ऐसे ट्रीज, ऐसे ओल्डेस्ट ट्रीज जो हैं, जो मजबूत हैं, सबकी प्रोटेक्शन करते हैं, अर्थ का प्रोटेक्शन करते हैं, बर्ड्स को घोंसला बनाने का जगह देते हैं, हवाओं को धीमा करते हैं और हम लोगों की मदद करते हैं, जैसा कि हमारा गार्जियन करते हैं। तो वो चाहती है कि ये भी हमारे गार्जियन बन जाएं। What does the phrase welcome showers mean? It is the welcoming of first rain. पहला रेन का वेलकमिंग करना ही है welcome showers. Think and answer. What do you feel, what do you feel is the most important function of trees? Trees का मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या हो सकता है? Discuss and share. The most important function of trees is to protect the earth by providing oxygen to us. सबसे इंपॉर्टेंट काम ट्रीज का है कि ऑक्सीजन प्रोवाइड करना और इस पृथ्वी को बचाना। It is impossible to survive, S U R S U R V I V, survive मतलब बच पाना, जिंदा रह पाना। It is impossible to survive on the earth without trees and plants. बिना ट्रीज और प्लांट्स के इस धरती पे हम जिंदा नहीं रह सकते हैं। Trees provides us numerous benefits. Trees जो है हमें अनगिनत बेनिफिट्स देते हैं, फ़ायदा देते हैं, है ना, numerous benefits. We get oxygen, fresh air, woods, paper, fruits और भी बहुत सारे कुछ। हमारे जो कपड़े हैं वो भी प्लांट्स से ही बनते हैं। बहुत कुछ हम लोगों को प्लांट से, सब कुछ लगभग प्लांट से ही मिलता है, प्लांट्स और ट्रीज से। इसीलिए प्लांट्स और ट्रीज का रोल बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा है। और आपको अगर इस क्वेश्चन का आंसर को और बड़ा करना है तो और दो चार लाइन आप खुद से ऐड कर सकते हैं। थिंक एंड आंसर में आप खुद से भी कर सकते हैं, वैल्यूएट आंसर में भी। वैल्यूएट आंसर का क्वेश्चन आप बुक से देख लीजिए, मैं आंसर डायरेक्ट रीड करता हूँ। Trees are important to our environment and for our survival. हमारा इन्वायरमेंट के लिए, वातावरण के लिए और हमारे जीवित रहने के लिए, हमारे जिंदा रहने के लिए ट्रीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। Cutting down trees is very harmful to us. पेड़ों का जो कटाई कर किया जाता है वो हमारे लिए बहुत खतरनाक है। For the earth and for the earth, और अर्थ के लिए भी, पृथ्वी के लिए भी बहुत ख़राब है। Trees and plants provides numerous benefits. Trees और प्लांट्स जो है हमें न्यूमरस मतलब बहुत सारे बेनिफिट्स देते हैं, फ़ायदे देते हैं। To us like oxygen, fresh air, woods, paper, fruit E T C.
Which are very essential for us, जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, एसेंशियल होता है। वी कांट थिंक, यहाँ पे अबाउट है, ठीक है, we can't think about life without trees, हम लाइफ के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं बिना ट्रीज़ के। That's why cutting trees is very harmful to us, इसलिए पेड़ को काटना बहुत हार्मफुल है हमारे लिए, बहुत नुकसानदेह है। Instead of cutting trees we should plant more and more trees so that we can get good amount of oxygen and fresh air for healthy life. तो पेड़ काटने के जगह पे हम लोगों को पेड़ को और ज़्यादा से ज़्यादा लगाना चाहिए, पेड़ कटाई नहीं करना चाहिए, बंद करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना चाहिए ताकि हम लोगों को गुड अमाउंट में ऑक्सीजन मिले, ज़्यादा ऑक्सीजन मिले और फ्रेश एयर मिले, ताकि हम लोग हेल्दी लाइफ जी सकें। तो ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा आप लोगों को बच्चों, कमेंट करके ज़रूर बताइए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल देन गुड बाय।